हेलो दोस्तों, कैसे आप सब लोग। मैं हूं Gaurav Kumar Gupta. दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक ऐसे नए तरीके के बारे में जहां पे आप अपने YouTube चैनल को बिना Monetize किए हुए अच्छी खासी अर्निंग कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम इसी के बारे में बात करने वाले हैं और यहाँ पे आपको ये काम अपने मोबाइल फ़ोन से करना है। मतलब आपको किसी लैपटॉप की जरूरत नहीं है, ना तो किसी बड़े गैजेट की जरूरत है। आप अपने मोबाइल फ़ोन से अच्छी खासी अर्निंग कर सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में हम इसी के बारे में बात करने वाले हैं, तो आप इस वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखते रहिए। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों आज से एक दो साल पहले अगर आप किसी से पूछते कि यार मुझे youtube से पैसे कमाने हैं, तो वो आपको बोलता है कि आपको अपने YouTube चैनल को Monetize करवाना होगा, इसके बाद आप अपने YouTube चैनल से पैसे कमा सकते हैं। दूसरा चीज़ मैं आपको क्लियर कर देना चाहता हूँ कि यहाँ पे मैं आपको अफिलिएट मार्केटिंग के बारे में नहीं बताना वाला हूँ। जैसे कि आप अफिलिएट मार्केटिंग में क्या करते हो, आप किसी प्रोडक्ट का रिव्यू देते हो, उसके बारे में बताते हो अपने YouTube चैनल के अंदर या फिर वीडियो के अंदर, और उसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे देते हो। वहां पे कोई क्लिक करके उसको खरीदता है, परचेस करता है, तो उसके पैसे आपको मिलते हैं। लेकिन यहाँ पे ये दोनों तरीके बिल्कुल पुराने हैं और इसके बारे में मैं आपको नहीं बताने वाला हूँ। तो यहाँ पे मैं आपको एक नया तरीका बताने वाला हूँ जिसके जरिए आप महीने का मोबाइल से तीस से चालीस हज़ार रुपये कमा सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम इसी के बारे में बात करने वाले हैं, तो आप इस वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखते रहिए। और दूसरी चीज़ यहाँ पे यह है कि आपको हजारों सब्सक्राइबर की जरूरत नहीं है, ना तो लाखों व्यूज की जरूरत है। आप आज से चैनल क्रिएट करिए और आज से आप पैसा कमाना शुरू कर दोगे। तो ये काम आप अपने मोबाइल फोन से कर सकते हैं। और यहाँ पे मैं आपको अपने लैपटॉप के अंदर ये दिखाऊंगा, क्योंकि यहाँ पे समझाना आसान होता है, लेकिन आप ये काम अपने मोबाइल फोन से भी कर सकते हैं। तो मोबाइल में आ जाइए, यूट्यूब ऐप ओपन कर लीजिए और यहाँ पे देखिए मैं अपने YouTube चैनल में आ गया हूँ और यहाँ पे मैं सर्च करता हूँ अर्निंग ऐप। तो जैसे ही मैं सर्च करता हूँ अर्निंग ऐप, तो आपको देखिए काफ़ी सारी चीज़ें देखने को मिल जाएगी। तो जैसे ही आप अर्निंग ऐप सर्च करते हैं तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आपको बहुत सारी वीडियो देखने को मिल जाएगी। और कुछ ऐसे चैनल भी हैं जिनके 200-300 सब्सक्राइबर हैं, उनके भी वीडियो रैंक कर रहे हैं। तो यहाँ पे सबसे पहली चीज़ तो मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे इनकी वीडियो रैंक इसलिए कर रही है क्योंकि इन्होंने अपने वीडियो के अंदर अच्छे से SEO किया है। और वो भी मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने वीडियो के अंदर SEO कैसे कर सकते हैं, सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन कैसे कर सकते हैं, अपनी वीडियो को रैंक कैसे कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए बहुत सारे वीडियो हैं। अब यहाँ पे मैं इस चैनल को ओपन करके दिखाता हूँ आपको। तो ये एक चैनल है, इसके पाँच सौ सैंतीस सब्सक्राइबर हैं, मतलब ना तो हजारों लाखों सब्सक्राइबर हैं, बहुत कम सब्सक्राइबर हैं, पाँच सौ सैंतीस सब्सक्राइबर हैं। और यहाँ पे एक और चैनल है, जैसे कि ये है डीबू की टेक, इसके सब्सक्राइबर हैं पाँच हज़ार सात सौ। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले मैं आपको इसको दिखा देता हूँ। तो पीआरटी ट्रेंडिंग टिप्स है ये YouTube चैनल। अब इसके व्यू देखिए चौदह सौ सतहत्तर, पच्चीस सौ, दो सौ, तीन सौ, चार सौ ऐसे व्यू आए हैं। तो और यहाँ पे आप अगर आप इसके चैनल पे आए तो यहाँ पे भी इसके कोई बहुत ज़्यादा व्यू नहीं है। इसके जैसे व्यू हैं साढ़े तीन सौ, छः सौ छियानवे व्यू, आठ सौ तिहत्तर व्यू, नौ सौ व्यू, चार सौ व्यू, तीन सौ व्यू, तो ऐसे व्यू ही हैं। तो आपको लगता होगा कि यार ये इसके तो व्यू बहुत कम है तो बहुत कम पैसे कमाता होगा, लेकिन इसको हल्के में नहीं लीजिए। ये आराम से कम से कम पचास से साठ हजार रुपये महीने कमाते होंगे। और कैसे कमाते हैं मैं आपको बताने वाला हूं वही चीज। तो यहाँ पे देखिए इसके ज्यादा सब्सक्राइबर नहीं है, पाँच सौ सैंतीस सब्सक्राइबर हैं। तो आप भी नया YouTube चैनल स्टार्ट करिए और जैसे ही आप नया चैनल स्टार्ट करते हैं, डेली वीडियो बनाना शुरू करते हैं, तो आप भी अर्निंग कर पाएंगे। तो आपको कैसा चैनल बनाना है, आपको बनाना है एक अर्निंग ऐप से रिलेटेड चैनल बनाना है जहां पे आपको अर्निंग ऐप के रिव्यू देना है। तो अब होता क्या है, देखो यूट्यूब में जितने भी अर्निंग ऐप के वीडियो बनाते हैं, या फिर मैं एक चीज आपको बता देता हूं कि गूगल प्ले स्टोर के अंदर आज जितने भी अर्निंग ऐप से रिलेटेड ऐप हैं उसमें 99% ऐप ऐसे हैं जहां पे वो रिफरल का ऑप्शन रखते हैं कि आप उसको रिफर करेंगे तो आपको 20 रुपए, 30 रुपए, मिनिमम 10 रुपए तो आपको मिलेंगे ही। तो मैं आपको बताऊं कि अगर आप कोई भी वीडियो बनाते हो, कोई भी वीडियो बनाते हो अर्निंग ऐप से रिलेटेड और आप वीडियो शेयर करते हो, उस पर 100-200 व्यू आते हैं, इसके 350 व्यू आए हैं, कितने 350 व्यू आए हुए हैं। अब मैं आपको बताऊं कि इस तरीके की वीडियो वही देखता है, जैसे इसने अपने थंबनेल भी, भी लगाया है कि इंस्टेंट आपको 10 रुपए मिल जाएंगे, इंस्टेंट 20 रुपए मिल जाएंगे, इंस्टेंट 15 रुपए मिल जाएंगे। तो इसकी वीडियो वही देखता है जिसे 10, 15 रुपए, 20 रुपए ऐसे कमाने हैं, राइट। तो यहां पे अब आपको क्या करना होगा, आपको इस तरीके की वीडियो बनानी है और उसका रेफरल लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देना है। अब जैसे मान लो इस तरीके की वो वीडियो देखते हैं जो इसको इंस्टॉल करते ही हैं, तो अगर आपने शेयर किया, अब मैं कहता हूं 350 लोगों में से 200 लोग ने सिर्फ इंस्टॉल कर लिया और मिनिमम आपको 10 रुपए मिलता था, तो कितने हो गए 2000 रुपए सिर्फ एक वीडियो के। और ये यूट्यूब आपने आपको नहीं दिया है, आपको रेफरल से मिले हैं। जब आपने वीडियो बनाई है उसको 200-300 लोग देख लिए तो उसके रेफरल से आपको मिल गया। तो अगर आप डेली वीडियो बनाते हो और हर रेफरल से आप, मैं कहता हूं गिरी हालत में 1000 रुपए भी कमाते हो, तो आप 30,000 रुपए महीने का रेफरल से सिर्फ कमा रहे हो। ये यूट्यूब की कमाई नहीं है, राइट। फिर दूसरी चीज, जैसे आप कोई चैनल अपना क्रिएट करते हो, जब भी आप कोई नया चैनल क्रिएट करते हो और आप चाहते हो कि आपको स्पॉन्सरशिप मिले, मैं आपको बता दूं, जैसे ये एक चैनल है पीआरटी ट्रेंडिंग टिप्स, इसके इसको स्पॉन्सरशिप मिलती है। अब आपको अगर स्पॉन्सरशिप चाहिए तो आपको क्या करना होगा, आपको अपने अबाउट सेक्शन में जाना होगा और जैसे इसने बहुत सारा डिस्क्रिप्शन लिखा है, ये चीजें आपको नहीं लिखनी है, नहीं लिखोगे तो भी चलेगा। यहाँ पे आपको क्या करना है, सिर्फ आपको अपनी ईमेल आईडी दे देनी है। जैसे इसके चैनल पे भी आए और अबाउट में चेक करें तो इसने ज्यादा डिस्क्रिप्शन नहीं लिखा है, इसने सिर्फ यहाँ पे थोड़ी दो लाइन में कुछ लिखा है और यहाँ पे लिखा है फॉर बिजनेस ईमेल और ये इसने ईमेल आईडी दे दी है। ऐसे ही मैं भी अपने चैनल के अंदर देता हूं। तो आपको क्या करना होगा, आपको जो भी चैनल आपने क्रिएट किया है आपको अपने क्रिएटर स्टूडियो में चला जाना है, यूट्यूब स्टूडियो के अंदर चले जाना है। ये काम आप अपने मोबाइल में भी कर सकते हैं। आपको अपने मोबाइल को गूगल क्रोम में ओपन करना है और डेस्कटॉप साइट में ओपन करना है। इसके बाद आप अपने क्रिएटर स्टूडियो या फिर यूट्यूब स्टूडियो जो भी आप बोलो वहां पे आ जाइए। इसके बाद आपको नीचे कस्टमाइजेशन का ऑप्शन मिल जाएगा लेफ्ट साइड में, तो आपको इसको क्लिक करना होगा। ये मोबाइल से भी कर सकते हो, राइट। तो यहाँ पे आने के बाद आपको बेसिक इंफॉर्मेशन में क्लिक करना है और इसको क्लिक करने के बाद देखिए नीचे आपको ऑप्शन मिल जाता है यहाँ पे डिस्क्रिप्शन का। तो यहाँ पे आप जो डालना चाहे डाल दीजिए, लेकिन यहाँ पे एक चीज आपको जरूर डालनी है फॉर बिजनेस इंक्वायरी, क्योंकि जो कंपनी होती है वो ऐसे चैनल को सर्च करती रहती हैं। आपकी वीडियो देखेंगे वो, भले आपके 100-200 सब्सक्राइबर सॉरी व्यू आएंगे, जितने भी आपके व्यू आएंगे उस हिसाब से आपको वो पैसे देंगे। मैं आपको बताऊं कि अगर आप अर्निंग ऐप से रिलेटेड वीडियो बनाते हैं तो आपको गिरी हालत में अगर 100-200 व्यू भी आते हैं तो आपको 1000 से 1500 रुपए वो दे देगा। जैसे मैं आपको बताऊं, और जैसे आप रेगुलर वीडियो बनाओगे तो अगर आज 100-200 व्यू आते हैं तो कल 500 भी आएंगे, 1000 भी आएंगे। जैसे मेरा जो चैनल है तो अभी तो मैं इसमें वीडियो नहीं बनाता क्योंकि मेरे पास बहुत सारा काम है, मेरे पास टाइम ही नहीं रहता यूट्यूब में वीडियो बनाने का। लेकिन आज मैंने थोड़ी टाइम निकाला क्योंकि जब मैं आज यूट्यूब पे देख रहा था तो मुझे ये चीज़ क्लिक हुई कि यार लोग कितना अर्निंग कर रहे हैं इससे। तो मुझे लगा कि मुझे मेरे सब्सक्राइबर को बताना चाहिए और लोग इसको देखेंगे। तो कंपनी देखती है कि उसके व्यू कितने आ रहे हैं और व्यू के हिसाब से आपको पैसे देती है। तो 100-200 व्यू अगर आपके आते हैं तो आपको गिरी हालत में एक हज़ार रुपये कंपनी वाला जरूर दे देगा। अब मैं कहता हूं कि आप पर डे एक वीडियो बनाते हो, स्टार्टिंग में हो सकता है पचास वीडियो तक आप बनाओ तो आपको स्पॉन्सरशिप ना मिले, उसके बाद आपको मिलना शुरू होगी। मैं कहता हूँ एक हज़ार रुपये भी स्पॉन्सरशिप का मिलेगा तो आपको महीने का कितना हो गया, तीस हजार रुपये स्पॉन्सरशिप के, और तीस हजार किसके, रेफरल के, तो कितने हुए साठ हजार रुपये। अब चलो मैं दूसरी चीज आपको दिखाता हूं क्या है। देखो आप चैनल क्रिएट किए हो, कभी ना कभी तो आपके एक हज़ार सब्सक्राइबर चार हज़ार घंटे कंप्लीट हो गए, तो उसके बाद जब आपका चैनल Monetize होगा वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। देखो जैसे मैं चैनल में वीडियो अपलोड करता हूँ, मैं किसके बारे में वीडियो बनाता हूँ, यूट्यूब टिप्स के बारे में। तो मुझे जो मेरा आरपीएम होता है काफ़ी कम होता है। जैसे मैं यहाँ पे आपको कॉन्टेंट में ले जाके दिखाता हूँ, तो यहाँ पे मैं एक बार यहाँ पे कुछ दो चार वीडियो बनाया हूँ, तो यहाँ पे मैं सर्च करता हूँ उस वीडियो को और आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पे देखिए आप काफ़ी सारी वीडियो बनाई है, मैं दिखा देता हूँ आपको, कोई भी उठा लेता हूँ। यहाँ पे इस वीडियो को उठा के दिखा देता हूँ आपको। तो ये है इलेवन ड्रीम ऐप एक था, उसके बारे में मैंने आपको बता, मैंने बताया था, और इसमें इसके मुझे स्पॉन्सरशिप मिले थे बाईस हज़ार रुपये। तो ये मैं आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पे इसको ओपन करता हूँ, इसको ओपन करने के बाद मैं आपको इसके व्यू दिखाता हूँ। तो इसमें देखिए अंठावन हज़ार व्यू आए हुए हैं और इसमें छियालीस डॉलर मुझे मिले हैं। कितने? अंठावन हज़ार व्यू में छियालीस डॉलर। और ये उस टाइम पे आरपीएम बहुत कम था, सीपीसी बहुत कम चलता था, लेकिन फिलहाल अब अर्निंग ज़्यादा होने लगी है। दूसरी चीज़ यहाँ पे देखो इसमें कितनी अच्छी अर्निंग है, राइट। अब यहाँ पे अगर मैं अपनी नॉर्मल वीडियो पे ले जाऊं जहां पे मैं यूट्यूब के टिप्स देता हूं, तो उस वीडियो को मैं आप दिखाता हूं। तो इसमें जैसे कितने हैं, अंठावन हज़ार व्यू। तो ऐसे ही मैं कुछ दिखाता हूं आपको जिसमें इससे रिलेटेड ही व्यू हो। तो मैं यहाँ पे ले चलता हूँ, किसी भी वीडियो को आप उठा लो। यहाँ पे मैं कौन सी वीडियो दिखा दूँ आपको, तो यहाँ पे कोई भी वीडियो उठा लेता हूँ मैं, जैसे कि ये है video how to make money on without YouTube without showing your face. तो इसमें देखिए कितने व्यू हैं, बयासी हज़ार व्यू हैं। तो इसको मैं, इसका जो एनालिटिक्स है वो मैं आपको चेक करवाता हूँ। तो यहाँ पे आप देखिए इसके एनालिटिक्स में कितनी अर्निंग हुई है, तो बयासी हज़ार व्यू आए हैं और इसमें सात डॉलर मुझे मिला है। आप देख, आप खुद देख सकते हो कि यहाँ पे कितनी कम अर्निंग होती है यूट्यूब टिप्स को लेके। लेकिन अगर आप किसी ऐप का रिव्यू देते हैं जहाँ पे अर्निंग, अर्निंग ऐप है, तो वहाँ पे अच्छी खासी इनकम हो जाती है। इसी तरीके से मैं आपको यही बताना चाह रहा था कि अगर आप इस तरीके का चैनल बनाते हैं तो एक तो अर्निंग हो गई कैसे, रेफरल से, दूसरी हो गई स्पॉन्सरशिप से, और तीसरी किससे हो गई, अगर आपका चैनल Monetize हो जाता है बाद में तो अर्निंग बहुत होती है। मैं आपको बता दूं, जैसे यूट्यूब टिप्स मैं देता हूं तो अगर मैं दस डॉलर कमाऊंगा और उतने व्यू में आप कमाओगे कितना, सौ डॉलर, राइट, दस गुना ज्यादा कमाओगे। तो ये चीज हो गई। तो अब मैं बताता हूं कि देखो अगर आपने नया चैनल क्रिएट किया है और आप चाहते हो कि आपकी वीडियो रैंक हो जिससे आप अच्छी खासी अर्निंग करना शुरू कर दो, तो आपको क्या करना है, कोई भी वीडियो जिसके बारे में आप वीडियो बना रहे हो उसका सर्च करना है। तो जैसे मैं अर्निंग ऐप के बारे में वीडियो बना रहा हूं, तो यहाँ पे मैं देखूंगा कि जो भी वीडियो रैंक करेगी तो पहली दूसरी वीडियो को मैं क्या करूंगा, क्लिक करूंगा। ये चीज़ मैं अभी आपको मोबाइल में भी दिखाऊंगा। तो यहाँ पे देखो मैं इसको ओपन कर लेता हूँ। इसको ओपन करने के बाद आपको क्या करना है, इसका जो भी टाइटल है आप कॉपी कर लीजिए अपने वीडियो के अकॉर्डिंग। एकदम फुल कॉपी नहीं करना, अगर कॉपी कर भी लेते हो तो भी कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि यूट्यूब में इसके बारे में कोई अभी रूल नहीं है, राइट। तो यहाँ पे आप इसका टाइटल कॉपी कर सकते हैं। फिर नीचे अगर आए तो आप इसका डिस्क्रिप्शन कॉपी कर सकते हैं। ये देखिए इसने जो भी डिस्क्रिप्शन लिखा है तो अच्छा सा डिस्क्रिप्शन इसका कॉपी कर लीजिए। थोड़ी सी इसमें एडिटिंग भी कर देना, ऐसा नहीं कि पूरा का पूरा कॉपी कर दो। फिर इसका आप टैग भी कॉपी कर सकते हैं। तो अगर आप अपने गूगल क्रोम के अंदर कोई भी एक्सटेंशन इंस्टॉल किए हो, जैसे ट्यूब बडी हो गया या वीडियो आईक्यू हो गया, तो उससे आपको इसके टैग देखने को मिल जाएंगे। अब मैं आपको मोबाइल में ले चलता हूँ। तो देखो मोबाइल में क्या होता है, यहाँ पे मैं इसका स्क्रीन रिकॉर्डिंग पहले चालू कर लेता हूँ और यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पे आप आ जाइए अपने यूट्यूब के अंदर और यूट्यूब में मैं आ गया। अब यहाँ पे सर्च करता हूँ मैं अर्निंग ऐप। तो यहाँ पे जैसे सर्च कर लेता हूँ मैं अर्निंग ऐप्स। तो जैसे ही ये सर्च करता हूँ तो मेरे पास बहुत सारी वीडियो आ गई। अब वीडियो आने के बाद जो भी रैंक कर रही है तो इसको क्या करना है, इसको मैंने ओपन करा। तो ये मैंने ओपन कर लिया। ओपन करने के बाद इसका जो टाइटल है अपने वीडियो के अकॉर्डिंग इसका टाइटल मैं कॉपी कर लूंगा। इसके बाद यहाँ पे अगर मोर पे क्लिक करूंगा तो इसका पूरा डिस्क्रिप्शन दिख जाएगा। तो ये मैं डिस्क्रिप्शन इसमें जो भी देखो कितने सारे ये टैग लगाया है, तो ये चीज़ मुझे कॉपी कर लेना है। तो ये कॉपी करने के बाद मैं अब क्या करूंगा, इसका जो वीडियो है तो इस वीडियो को मैं इसके जो लिंक है उसको कॉपी करूंगा। तो शेयर पे क्लिक किया, कॉपी लिंक किया। इसके बाद एक काम आपको करना है, आपको क्या करना है, आपको प्ले स्टोर से एक ऐप इंस्टॉल करना है। तो ये मैं प्ले स्टोर में आ गया और प्ले स्टोर में आपको एक जो इंस्टॉल करना है ऐप, उसका नाम है टैग you. तो आप इसको इंस्टॉल कर लीजिए। इसको इंस्टॉल करने से फायदा क्या है, इसको इंस्टॉल करोगे तो आप उस किसी भी वीडियो का टैग निकाल सकते हो। तो आपको क्या करना है, ओपन पे क्लिक करना है और ओपन पे क्लिक करने के बाद गेट टैग फ्रॉम यूआरएल पे आपको क्लिक करना होगा और यहाँ पे उस वीडियो का आपको लिंक कॉपी कर देना है और चेक पे आपको क्लिक कर देना है। तो इस वीडियो के जितने भी टैग हैं वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इस वीडियो के अंदर जितने भी टैग हैं वो हमको यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं, शो हो रहे हैं। तो यहाँ पे बस हमको क्या करना है, इसको कॉपी कर लेना है। तो यहाँ पे हम इसको कॉपी कर सकते हैं। तो ये सारे टैग हमारे पास कॉपी हो जाएंगे और इस टैग को कॉपी करके आप अपने वीडियो के अंदर लगा सकते हैं। और जब टैग और डिस्क्रिप्शन सही ढंग से लगा दोगे तो आपकी जो वीडियो है, स्टार्टिंग में दो चार वीडियो अपलोड कर रहे हो और आप सोच रहे हो रैंक करेगा, तो ऐसा नहीं होता। आपको डेली वीडियो अपलोड करनी पड़ेगी, रैंक करवाना पड़ेगा, डेली टैग्स, कीवर्ड, टाइटल अच्छे से डालना डालोगे तो आपका जो वीडियो है रैंक करना शुरू कर देगा। तो दोस्तों इस तरीके से आप एक नया यूट्यूब चैनल क्रिएट करके पहले दिन से अर्निंग कर सकते हैं। मुझे लगता है कि यहाँ पे जो चीज़ मैं आपको समझाया हूँ तो सारी चीज़ें आपको क्लियर हो गई होगी। अगर आपके मन में फिर भी कोई डाउट हो तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं, हम वहां पर रिप्लाई कर देंगे। तो दोस्तों आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज आप इसे लाइक कर दीजिए, चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें और मन में किसी प्रकार का कोई भी सवाल या सुझाव है तो आप कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं और बता सकते हैं। तो दोस्तों मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।